गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, आप सब कैसे हैं? आप सब एकदम अच्छे होंगे, है ना? ओके, तो आज हम आपसे इससे पहले हम ई की मात्रा पे पहुँचे हैं ना, छोटा ई की मात्रा। तो छोटा ई की मात्रा कैसी होती है? आगे से लगाते हैं, कोई भी वर्ण होता है, जैसे क है तो क के आगे से लगाते हैं तो ई की मात्रा तो की, है ना। तो हम अब आगे देखते हैं। ओके, ई की मात्रा का ही अभ्यास करेंगे। ओके, जैसे यहाँ पे चित्र है किताब का, तो यहाँ पे क है, क में देखो रेड कलर की ई की मात्रा लगी हुई है, तो क में ई की मात्रा की, त में आ की मात्रा ता, ब, तो हम बोलेंगे की ता ब। ओके, किताब। उसके बाद दूसरा चित्र हम इसका अभ्यास कर चुके हैं ना, तो जैसे च में ई की मात्रा है, आगे से देखिए तो ची, ड़ में ई की मात्रा ड़ी, य में आ की मात्रा या, तो ची ड़ी या, चिड़िया। उसी के बाद जैसे यहाँ पे है प, उसके बाद ह में रेड कलर की देखिए ई की मात्रा लगी है, वो छोटा ई की मात्रा है, तो ही या, तो इसको बोलेंगे पहिया। उसी के प्रकार ये है चित्र सितार का, तो स में ई की मात्रा लगी है सी, ता, र, सितार, है ना। अब हम इसको इस ये भी आप अपने लिख चुके हैं टेक्स्ट बुक एंड नोटबुक में, जैसे क में ई की मात्रा की, ग में ई की मात्रा गी, ज में ई की मात्रा जी, न में ई की मात्रा नी, तो आपको ये आ गया होगा, है ना। तो हम इसके आगे आज इसका ई की मात्रा का ही, छोटा ई की मात्रा का ही अभ्यास करेंगे। ओके, तो अब हम अभ्यास में देखेंगे, आपको नोटबुक में ये करना है, नोटबुक में डेट डालनी है एंड लिखना है सी डब्ल्यू क्लास वर्क, है ना। तो इसमें लिखा है छोटा ई की मात्रा यानी ई की मात्रा वाले शब्द। अब हम शब्द को नोटबुक में लिखेंगे, है ना। तब है पहला शब्द है, हाँ, तो हम हमने पहला देखेंगे, पहला चित्र है, पहला चित्र है, हाँ आपको समझ में आ गया होगा, ये इसको बोलते हैं किताब, यानी बुक जो होती है उसको हम किताब बोलते हैं हिंदी में। तो पहला शब्द है किताब, तो आपको ऐसे ही नोटबुक में लिखना है। क के आगे ई की मात्रा है, तो देखिए यहाँ पे जो क है, क के आगे में से ही ई की मात्रा लगी है, ये छोटा ई की मात्रा होती है की, त में आ की मात्रा ता, ब, किताब। तो आपको ऐसे ही नीचे नीचे लिखते जाना है की ता ब, किताब, की ता ब, किताब।
अब हम वैसे ही नीचे नीचे लिखेंगे तो आपको कैसे लिखना है, पहले लाइन करनी है, फिर क लगाना है, क के बाद क के आगे से ई की मात्रा लगानी है तो हो गया की, फिर त, त में आ की मात्रा ता, फिर आएगा ब, तो ये बन गया किताब, शब्द बन गया किताब, है ना। तो आपको वैसे ही नीचे नीचे लिखना है। दूसरा देखेंगे, दूसरा चित्र है, ये है, हाँ ये है गिलास। तो हमको लिखना है ग है, ग में ई की मात्रा गी, ल में आ की मात्रा ला, स, गिलास। तो हमको नीचे लिखना है, सबसे पहले लिखना है ग, ग के बाद आगे से हम ई की मात्रा लगाएंगे तो हो गया गी, फिर ल लिखना है, ल के बाद आ की मात्रा ला, फिर लिखना है स, गिलास बन गया गिलास शब्द। ऐसे ही आपको लिखना है ग, ग के आगे ई की मात्रा गी, आपको ऐसे ही पढ़ते जाना है। ल में आ की मात्रा ला, स, गिलास। तो आपको ऐसे ही नीचे नीचे लिखना है, ओके। तीसरा चित्र है, हाँ ये है पहिया का, है ना। तो लिखा है प, ह में ई की मात्रा ही, य में आ की मात्रा या, पहिया, ओके। तो हम लिखना है सबसे पहले लाइन करना है, लिखना है प, फिर लिखना है ह लगा लिखना है पहले, ह के बाद ई की मात्रा लगेगी आगे से ही, या, पहिया। वैसे ही आगे लिखते जाना है प, फिर थोड़ी थोड़ी सी स्पेस छोड़नी है तो यहाँ पे ई की मात्रा आ जाती है ही, फिर आएगा या, पहिया, ओके। आपको ये आ गया है ना, तो आपको नीचे नीचे ये लिखते जाना है शब्द। उसके बाद नेक्स्ट पेज में हम करेंगे ई, यानी यही छोटा ई की मात्रा ऐसी होती है ना, ई की मात्रा पर गोला लगाएं। वैसे ही डेट डालनी है, सी डब्ल्यू डालना है, आपको लिखना है ई की मात्रा पर गोला लगाएं। अब यहाँ पे चित्र दिए हुए हैं, है ना, चित्र को आपको देखना है और शब्द भी लिखा हुआ है, पर यहाँ पे आपको ढूंढना है कि इसमें से ई की मात्रा कौन सी है, तो उसमें आपको गोला लगाना है। पहला चित्र देखेंगे, पहला चित्र है, हाँ ये है तकिया, ओके तकिया है ये। तो पहला में लिखा है त, फिर ये ई की मात्रा है, ये है क में आती है ना तो की हो जाता है, य है उसके बाद आ की मात्रा है, तो इसको एक साथ बोलेंगे त की या। पर यहाँ पे हमको ई की मात्रा ढूंढनी है, तो आप लोग को मिल गई होगी ई की मात्रा। कहाँ पे है ई की मात्रा? ऊपर आगे से ऐसे गोल होती है, हाँ ये है ई की मात्रा मिल गई। तो आपको ई की मात्रा पे ही सिर्फ ऐसा गोला लगाना है, ओके। तो आपको समझ में आ जाएगा कि ई की मात्रा ऐसी होती है ना। दूसरा चित्र है, दिया, हाँ इसको बोलते हैं दिया। तो पहला लिखा हुआ है शब्द द है, ये द में ई की मात्रा दी, य, य में आ की मात्रा या, दिया, पर ये अलग अलग लिखा हुआ है ना, तो आपको इसमें से ई की मात्रा ढूंढनी होगी। हाँ आपको मिल गई, यस, तो ये है ई की मात्रा। ई की मात्रा पर आपको सिर्फ गोला लगाना है, ओके। तीसरा चित्र है टिकट का। टिकट होती है ना, जब हम कहीं जाते हैं तो हमको अंदर जाने के लिए टिकट लेनी पड़ती है, तो वो ये टिकट है, तो इसका टिकट का टी लिखा हुआ है ना, तो ये टिकट का है चित्र। अब हम देखेंगे यहाँ पे शब्द जैसे ट, ट में ई की मात्रा टी, क, ट, टिकट। अब इसमें ई की मात्रा किसमें लगी है? ट में, तो ट में ई की मात्रा टी हो जाता है। तो हमको इसमें क्या करना है, ई की मात्रा सिर्फ ढूंढनी है, ई की मात्रा पर ही गोला लगाना है। तो ये रही ई की मात्रा, तो सिर्फ ई की मात्रा पर गोला लगा देंगे, है ना। अब उसके बाद नेक्स्ट चित्र है सितार, जो बजाते हैं ना, ये ओके इंस्ट्रूमेंट होता है, बजाते हैं, इसको बोलते हैं सितार। तब इसमें आगे शब्द है स, स में ई की मात्रा सी, त में आ की मात्रा ता, र, सी ता र। अब हमको इसमें एक ही मात्रा ढूंढनी है और गोला लगाना है, तो ये रही, आपको भी मिल गई होगी। यहाँ पे हमको गोला लगाना है, ओके। तो हम आज देखे शब्द देखे कैसे होते हैं, एक ही मात्रा वाले शब्द कैसे लिखे जाते हैं। आपको नोटबुक में ऐसे ही सी डब्ल्यू में लिखना है। और हम एक ही मात्रा कैसी होती है आपको पहचाननी होती है कभी, तो आपको पता चल जाता है कि एक ही मात्रा ऐसी होती है, तो इसको हमको पहचान के गोला लगाना है। तो ये दोनों पेज आपको आपकी नोटबुक में करना है, ओके। आपको इतना आ ही गया होगा, है ना, आपको मज़ा भी आया होगा। तो इतना आपको नोटबुक में यहाँ तक करना है, ओके। Thank you.